तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस पंप की असेंबलिंग करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जो कि कुछ इस प्रकार का पंप दिख जाता है। यह एक चार नट और चार एल स्टड वाला पंप आ जाता है। इसको दोस्तों हमने सीधा मोटर के ऊपर ही पंप बना के आपको दिखाया है कि कैसे मोटर के ऊपर हम किसी भी पंप को बना सकते हैं। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों हम आज की इस वीडियो में हम असेंबलिंग करने वाले हैं Submersible pump की, जो कि दोस्तों कुछ इस प्रकार की यह मोटर है। इस मोटर का सेट आ जाता है पंप, जो कि चार नट वाला आ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका पाइप है, इसमें ना कि एनआरबी में कहीं पे बूसिंग बिठाई हुई है, आप देख सकते हैं। और इसमें ना तो पाइप में कहीं पे threading आती है और ना ही एनआरबी में आती है ना ही सक्शन में आती है। तो एनआरबी जो है कुछ इस प्रकार से हमने पहले ही यहाँ पे रिंग मार के फिक्स कर दी है। यह दोस्तों लेथ मशीन पे होती है, उसकी भी प्रोसेस मैं जल्दी ही आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगा। तो इस पंप की असेंबलिंग जो है करने वाले हैं। यह पंप जो है आधा आधा एचपी का है और यह पंप सात स्टेज का बनने वाला है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि क्या क्या पार्ट्स इसमें यूज़ होते हैं, उन सभी के क्या नाम। उसके बाद यहाँ पे यह सक्शन की रिंग आ जाती है जो कि प्लास्टिक की बनी हुई होती है। यह सक्शन, उसके बाद यह दोस्तों सक्शन है जो कि कास्टिंग का, इसमें ना तो कहीं पे बूसिंग आता है ना threading आती है। और यह रिंग कुछ इस प्रकार से इस सक्शन में फिक्स हो जाती है। उसके बाद यहाँ पे हमारा ब्लैक बाउल आ जाता है फोर नंबर का, जो कि हाई फ्लो का है। उसके बाद यहाँ पे यह मिडल आ जाता है जिसमें यह बूसिंग जो है रबड़ की बूसिंग फिक्स हो जाती है, उसको मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। उसके बाद यहाँ चौदह एम एम की साफ्टिंग आ जाती है जिसमें हमने कुछ इस प्रकार का चौरस कप्पल पहले से ही लगा दिया है। उसके बाद यहाँ पे आठ तीस एम एम का एलंकी बोल्ट्स आ जाता है जो कि इस वाइसर के साथ टाइट होता है इस बोल्ट में। यह भी आठ एम एम का चौरस नट है। उसके बाद यहाँ चौदह एम एम की सेटिंग स्लीव है जो कि प्लास्टिक की होती है। उसके बाद यहाँ आधे आधे एम एम का वाइसर है जो कि चौदह आधे का साइज जिसको हम बोलते हैं। यहाँ छः छः एम एम का टॉप वाइसर जिस जो कि स्लीव को टाइट करने में काम आता है। ये दोस्तों कुछ इस प्रकार के यह वाइसर एक अलग प्रकार का आता है। यह कहाँ पे यूज़ होता है, क्यों यूज़ होता है, वो दोस्तों आगे वीडियो में आपको बताऊंगा। उसके बाद यहाँ पे यह स्लीव आ जाती है जो कि बूसिंग में घूमती है। यहाँ पे यह लंकी बोल्ट छः एम एम का, यह चाबी और यह दोस्तों प्रेशर रिंग आ जाती है। तो चलिए अब करते हैं पंप। हम दोस्तों इस मोटर पे यहाँ पंप को बनाने वाले हैं। तो चलिए अब बनाते हैं पंप को। कैसे बनाते हैं, सबसे पहले इस शाफ्ट को यहाँ पे इस मोटर पे हमने लगा दी। उसके बाद यहाँ पे यह सक्शन आ जाता है जो कि सक्शन को कुछ इस प्रकार से इस मोटर पे हमें लगा देना है।
या दोस्तों उसके बाद इस सेटिंग स्लीव को यहाँ पे हम डाल देना है। हम इम्पेलर को डाल के यहाँ पे चेक कर लेते हैं कितना एम एम हमें प्ले रखनी है। तो यहाँ पे दोस्तों दो से ढाई एम एम प्ले हमें रखनी है, जो कि हमने इस स्टिक से बनाई हुई है। या ढाई, दो ढाई एम एम की स्टिक से हमने, जो कि वाइंडिंग स्टिक है लकड़ी की, इसमें हमने माप के वर्नियर से केवल दो ढाई एम एम की यह स्टिक बनाई हुई है ताकि जल्दी हमारा पंप बन सके और जल्दी से हमारी माप साइज कंप्लीट हो सके। तो इस स्टिक से हमें पंप को माप के बनाना है। अब देख सकते हैं यहाँ पे यह नहीं जा रही है तो हमें वाशर का उपयोग करना है। तो आधे आधे एम एम के दो वाशर लेके यहाँ पे डाल देना है और फिर इस इम्पेलर को डाल के यहाँ पे इस स्टिक से मापना है। तो देख सकते हैं आराम से यह स्टिक जा रही है। तो यहाँ देख सकते हैं ढाई एम एम का की ही प्ले हम, हम यहाँ पे हमें रखना है यदि हम किसी पंप को motor k upar बनाते हैं तब। उसके बाद इस बाउल को डाल देना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे प्ले जो है ज़रूर होनी चाहिए, तभी यह बाउल जो है चलेगा। उसके बाद दूसरा स्टेज का दूसरा इम्पेलर भी डालते हैं। तो देख सकते हैं फिर से हमें इसी स्टिक से यहाँ पे लकड़ी से माप लेना है कि कितना प्ले हमें रखना है। फिर दूसरा स्टेज भी कंप्लीट हो चुका है और इसी तरह से जल्दी से हमें पंप बनाते हुए चले जाना है। सभी को इसी स्टिक से प्ले रख देनी है कुछ इस प्रकार से और फिर इस पंप को हमें बनाते हुए चले जाना है। यह दोस्तों आधे एचपी सात स्टेज का पंप है जिसमें सात इम्पेलर और सात बाउल आते हैं और लास्ट स्टेज भी कुछ इस प्रकार से माप के हमें बना लेना है। और यहाँ पे लास्ट बाउल में यहाँ पे ऊपर की रिंग निकाल दी हुई है ताकि ज़्यादा प्रेशर इस पंप से आ सके। अब आप देख सकते हैं पूरा पंप जो है हमने बना के कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों यह वाइसर जो है आ जाता है। इस वाइसर को हमें यह लगाना होता है। क्यों लगाना होता है? ताकि यह इम्पेलर जो है बाउल में चलते हुए घिस ना सके। उसके बाद इस मेडल में हमें यह रबड़ बूशिंग जो है लगा देनी है। तो कुछ इस प्रकार से यह रबड़ बूश हमने इस मिडल पे लगा दी है जो कि इस स्लीव में घूमती है। उसके बाद दोस्तों <clears throat> यहाँ पे देख सकते हैं यह जो प्ले होती है यहाँ पे अभी ज़्यादा है। कितने एम एम की है दोस्तों? ढाई से तीन एम एम की प्ले जो है यहाँ पे है। उसके लिए हमें क्या करना है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे प्ले घटाने और बढ़ाने के लिए हमें क्या करना है, इस वाइसर को।
इस वाइसर को क्या करना है, हमें नीचे डाल देना है, यानी कि इस वाइसर को निकाल के यहाँ पे नीचे इस वाइसर को डाल देना है प्ले घटाने के लिए। और फिर स्लीव रख के और फिर इस मिडल को रख के यहाँ पे फिर से चेक कर लेना है। तो देख सकते हैं प्ले जो है घट चुकी है, केवल एक डेढ़ एम एम ही प्ले बची हुई है। तो आप समझ चुके होंगे कि वाइसर हमें कहाँ पे रखना है और कहाँ पे नहीं रखना है। और फिर अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसा कि आपने मेरी पहले भी वीडियो में देखा होगा कि इस लीव को हमें यहाँ पे एक एम एम या थोड़ा सा ऊपर रखना है इस शाफ्टिंग से। तो अब नीचे वाइसर डालेंगे तो क्या होगा, तो यहाँ पे नीचे वाइसर डाल देना है और फिर इस स्लीव को यहाँ पे डाल देना। तो देख सकते हैं अभी थोड़ा सा और वाइसर यहाँ पे डालना होगा। तो देख सकते हैं एक एम एम जो है यह शाफ्टिंग से स्लीव ऊपर है, ताकि इस एम्पिलर को हमें टाइट करने में मदद मिल सके। उसके बाद यहाँ पे चाबी डाल देनी है और फिर इस टॉप वाइसर को लगा के एलंकी बोल्ट से इस पंप को टाइट कर देना है। फिर इस एलंकी बोल्ट को टाइट कर देना है फुल। अब देख सकते हैं यहाँ पे हमने टाइट कर दिया है और फिर इस मिडल को यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पाइप जो है इस बांधे को निकाल लेना है पूरा और फिर इस पाइप में उल्टा करके डाल देना है और फिर इस सक्शन को भी खोल लेना है उसके बाद यहाँ से। और फिर इस सक्शन में आपने देखा होगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो होल है, यहाँ पे चार खांचे होल के कुछ इस प्रकार से। इन होल को इसके सेंटर में, इस होल के सेंटर में हमें इस सेक्शन को बिठा देना है कुछ इस प्रकार से। आप देख सकते हैं यहाँ पे यह सेंटर में ही बैठ गया। और फिर इस नट को यहाँ पे लगा के चारों के बाद इस एलंकी बोल्ट्स को लगा के यहाँ पे टाइट कर देना है, इस बहाने से फुल टाइट कर देना है। इन सभी एलंकी बोल्ट्स को फुल टाइट कर देना है। और उसके बाद आपने देखा कि यह पंप जो है पूरा असेंबल होके कंप्लीट हो चुका है। अब देख सकते हैं यहाँ पे पूरा जो है पंप कुछ इस प्रकार से असेंबल होके कंप्लीट हो चुका है। अब इस पंप में इस मोटर के ऊपर लगा के आपको इसकी प्ले दिखाता हूँ मैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी प्ले एक डेढ़ एम एम ही बची हुई है यहाँ पे और पूरा पंप जो है कंप्लीट हो चुका है। यानी कि इस मोटर और पंप में केवल डेढ़ एम एम की ही सेटिंग चाल रखनी होती है। आप देख सकते हैं इस प्रकार से भी आपको देखने को मिल जाती है।
और फिर दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं इस मोटर की भी असेंबलिंग करके आपको दिखाऊंगा कैसे इस मोटर को खोला जाता है और फिर कैसे इस मोटर को पूरा कंप्लीट नया जो है कैसे बनाया जाता है, वो दोस्तों अगली वीडियो में आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए और मेरे चैनल को Antic technology plus को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस भी कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूँ सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। तो चलिए फिर से मिलते हैं एक और टेक्नोलॉजी से भरी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।